करपूर गवरं करुड़ावतारं संसार शारं भुझ गेंद्रहारं सदा बसंतम हिर्द्यार विंदेभवं भवाने सहितं नमामी नमस्कार मैं हूँ जोत्साचार डॉक्टर विंतर पार्थी आप देख रहे हैं भागी गुरू कारिक्रम भागी गुरु करकरम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपसे बात करेंगे कि आज की पंचांगों की स्थती क्या है सुर्योदे कब होगा, सुर्यास्त कब होगा, राहुकल कब है, दिशासूल कब है कौन सा नचत्र है कौन सी तिती है कौन सा योग है कौन सा करण है ये सारी बाते बताऊंगा चंद्रमा किस राशी पर ये भी बताऊंगा और आज का महा मंत्र क्या है महा मंत्र का जब कैसे करेंगे और जब करने से आपको क्या लाब होगा 12 राशों की भी बारे में विस्तार से बताएंगे कि आज की 12 राशों की क्या इस्ति है कौन विदेश जाएगा किसको सरकारी नोकरी मिलेगी कौन उच्पत की प्राप्ति करेगा किसको राजनेतिक लाब मिलेगा कौन कुटनितिक होगा कौन डिप्लोमेसी में जाएगा कौन ब्यूरोक्रेसी में जाएगा, कौन डेमोक्रेसी में जाएगा, किसके घर किलकारी गुजेगी, किसके घर सहनाई बजेगी, किस अंक के प्रयोग करने से आपका बड़ा भाग गोदे होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपकी संकटों का समाधान होगा, सौधानी के अबरत और अब आईए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की आज का महामंत्र है ओम निलांजन समाभावसं रवी पूत्र में मांगरजं छाया मारतंड संभोतं तम नमामी सनाइस्चरम यह जो महामंत्र है सूरी पुत्र सनी देव का है जदि आपकी कुली में सनी नीच का है या सनी प्रभाव हीन है या गलत जगब बैठा हुआ है और सनी की वज़़े सापको परिशानी हो रही है ता आप इस महामंदर का जब करेंगे तो सनी का अनुकूल प्रभाव आपकी जीवन पर पड़ेगा जदि आपकी कुली में सनी की साड़े साथी धैया अंतर तसा प्रतेंतर सा चल रहा है और सनी आपका ठीक प्रभाव नहीं दे रहा है ऐसे परिशिते में इस महामंदर का जब करना आपके लिए बैतर होगा आप सफेद या काली रंग का वस्रधान करें और रुद्राक्ष क माला से कम से कम 21 सनीवार इस मंतर का जब करें आप देखेंगे आपके जीवन में उत्रोतर विकाश प्रकत और चतुरदिक प्रकत होने से आपका मन खुश रहेगा